नमस्कार आप देख रहे हैं आज की खबर मैं हूँ आपके साथ रागनी सिंग रुख करेंगे खबरों की ओर लेकिन उससे पहले हेड्लाइन्स पर एक नज़र डॉक्टर रामनोर लोहिया की पुनितिती पर सीम नितीश ने अर्पित की पुष्पांजली कहा जेपी और लोहिया के मार्ग पर चलते रहेंगे गिरी डी में सीम हुईमंत सोरेन ने सुनी लोगों की समस्याएं अधिकारियों को दिये समधान करने की निर्देश पक्षिम चंपारण में प्रिशान्त किशोर ने लोगों से किया समध कहा अपने बच्चों के भविश्य के लिए डाले वोट महारिशी चिंचिन पांडी की याद में कारिक्रम का आयोजन विशेश डाक आवरण भी किया गया जारी और अब खबरे विस्तार से पटना के ककडबाग में सियम नितीश कुमान राम मनहोर लोहिया की पुनितिथी के मौके पर उन्हें पुष्पांजली अर्पित की इस मौके पर उन्होंने कहा कि राम मनहोर लोहिया को वो बचपन से ही जानते थे और उनके विचारों से प्रुपावित थे, उनका कम उम्र में निधन हो गया, लेकिन उनके विचार ने पूरे समाज को प्रभावित किया साथी सीम ने जेपी को भी याद किया उन्होंने कहा कि हम लोग जैप्रकाश बाबू और लोहिया के मार्ग पर चलने वाले लोग है नतीश कुमार ने अमिच्छाह पर निशाना साथते हुए कहा कि जिनको जो कहना है कहने दीजिए हम लोग जेपी और लोहिया के मार्ग पर चलकर काम करते हैं और करते रहेंगे तक्राइब लोहिया जी की पुन्य तिथी है और समय तो हम लोग विल्कुल छात्र थे पॉलिट में पढ़ी रहे थे उसी समय उनका निधन हुआ था हम तो जब यहां हम उनका निधन के पहले आकर के इनका भासन भी हुआ था नहीं लगाया है जात्र के रूप पे इनकी बात सुनने आये थे जब हम बच्चे रहे हैं उस समय भी अकवारों में इनके बारे में पढ़ते रहे हैं जार्खन के मुख्यमंतरि हेमं सोरğlए गीडी पोचे जहाँ दौरान जन्डा मैदान में अयोजित कारिक्रम में उन्होंने आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कारिक्रम का उद्गाटन किया मुख्यमंत्री हेमन सोरेन ने सभी उप्युक्तों को जन शिकायतों को तरित निप्टारा करने के निर्देश दिये उन्होंने कारिक्रम के दौरान जनता से सीधा संबाद स्थाफित कर उनकी शिकायतों और समस्त् पर कारवाई करने को कहा साथ ही उन्होंने इस कारिक्रम की जानकारी घर घर तक पहुचाने की निरदेश भी दिए पक्षमी चंपरण के बस्ता पंच्रायत के लोगों से चुनावी रणीतिकार प्रिशांद कशोर ने समबात किया इस दोरान उन्होंने कहा कि हम गांधी जी का फोटो लेकर चले हैं याद रखिये गांधी के साथ समाज खड़ा हो गया तो देश आजाद हो गया आप लोग फिर से गांधी के साथ एक बार खड़े हो ये और आपकी गरीबी दूर होगी साथी उन्होंने स्थानिय लोगों से अफील करते हुए कहा कि जन सुराज परद्यात्रा में हम आपको सिखाने और समझाने आए हैं कि आप लोग लालू, नितीश या मोदी किसी के नाम पर वोट मट डालिए बलकि बिहार के बच्चों के भविष्य के नाम पर वोट कीजिए आप खुद नहीं जागेंगे तो नितीश कुमार या मोदी जी आपकी जिंदगी नहीं बदल सकते प्रिस्टी के लिए निकले हैं, आपको जगाने निकले हैं, समझाने निकले हैं, भोट नहीं माँग रहे हैं गांदी जी का फोटो लेकर चले हैं, याद रखिये, गांदी के सामने समाज खड़ा हो गया गांदी जी के साथ, तो देश अजाद हो गया बिहार के बच्चों के भविश्य के नाम पर बोट परना चाहिए पटना में महाकरांतिनायक महारशी चुन्चुन पांडे और विपलभी फुलेना प्रशाद की याद में बिहार म्यूजियम सबागार में कारिक्रम कायोजन किया इस दोरान आजादी के अम्रत महत्सप के तहट विशेश डाग आवरण भी जारी किया गया कारिक्रम में महारशी चुन्चुन पांडे के पौत्र स्वतंत्रता संग्राम के चर्चित इतिहासकार और कवी प्रकाश पांडे और फुलेना प्रशाद श्रवास्तों के करीबी मनुज कुमार सनावे मौजूद रहे बिहार के मजफरपुर में पौलिस ने शराब तश्करी का बड़ा खुलासा किया जानकारी के मताबिक पौलिस को सूचना मिली थी कि दूसरे प्रदेश ने शराब की खेप मंगवाई जा रही है जिसके बाद उन्होंने दरबंगा मोड पर घेराबंदी की तभी एक कार और उसके पीछे एक एमबलेस दिखाई पड़ी जिसके बाद आरोपियों ने भागने की कोशिश की लेकिन पौलिस ने उन्हें धर्दबोचा हूस्ताश करने पर पता चला कि ये सबी दिल्ली और हर्याना के रहने वाले हैं वहीं शे सराब की खेप लेकर आते हैं और फिलाल पौलिस मामली की जांच में जुटी है जो सभी हर्याना कराने वाले हैं जिसमें दो एक एंबुलेट का ड्राइवर हो और एक ड्राइवर हो दुमका में तीन श्रवन कुमार अपने पूडे माबाप को बास के डाले में बैठा कर सुल्तान गन से बैदनात धाम होते हुए बाजुकी नात धाम की तीर थी त्यात्रा पर निकल पड़े जानकारी के मताबिक शिवनंदन पुर निवासी सुमित्यादव सुमित्रा देवी को लेकर उनके तीन पुत्र तीर थी पर निकल पड़े पुत्र संतलाल यादव का कहना है कि घोडी के लतार से उसका सिर्फट गया था और उसकी हालत काफी खराब हो गई थी जिसके बाद माता पिता ने बाबा से कामना की थी कि अगर बेटा ठीक हो जाएगा तो दर्शन करने जाएंगे संतलाल यादव ने ब जाएगा तो अब तो यहाँ जा रही है बासकेना देवगर में पुझा अरचना किये क्या मांगे फिलाल इस बुलिटन में इतना ही आप देखते रहिए आज की खबर